Hi friends, welcome to my channel. और आज मैंने एक केक रेडी किया है, वो भी बहुत जल्दी जल्दी में, मेरे पास टाइम नहीं था। मैं अभी जस्ट ऑफिस से आई हूँ और विद इन वन आवर मैंने इसे रेडी किया है। मैंने इसका स्पंज रेडी किया है, layring किया है, डेकोरेशन किया है। बट आज मैं आपके साथ स्पंज कैसे रेडी किया है वो आपके साथ शेयर करूँगी। तो चलिए बनाते हैं। इसके लिए मैंने डेढ़ कप मैदा लिया है, उसमें हाफ़ टी स्पून बेकिंग पाउडर और हाफ़ टी स्पून मैंने बेकिंग सोडा डाला है। इन तीनों को मिक्स करके अब मैं इसमें चॉकलेट पाउडर चॉकलेट पाउडर मैंने आधा कप लिया है। चॉकलेट पाउडर को भी इसमें मिक्स कर देंगे और इसको छन्नी के थ्रू दो तीन बार इसे हम अच्छे से छान लेंगे ताकि कोई भी लंग्स हो मैदे का या चॉकलेट का वो सब निकल जाए। अभी इसको साइड में रख लेंगे और एक बड़े बॉल में हम बटर ले रहे हैं। बटर मैंने 65 ग्राम लिया है। अगर आप वेट नहीं कर सकते हैं तो आधा कप बटर ले लीजिए। बटर को अच्छे से बीट करना है। जब ये स्मूथ हो जाए तब इसमें एक कप मैं कैस्टर शुगर डाल दूँगी। इसको भी अच्छे से बीट करना है, दोनों को एक फ्लफी सा इसका मिक्सचर तैयार करना है। अब मैं इसमें half tea spoon vanilla essence डाल दूँगी। उसे भी थोड़ा सा मिक्स करके फिर मैं इसमें दो अंडे डालूँगी। फ्रेंड्स, अगर आप अंडा नहीं खाते हैं तो अंडे के जगह पे मार्केट में एक रिप्लेसर भी आता है, आप वो यूज़ कर सकते हैं। अगर वो भी आप, आपके पास अवेलेबल नहीं है तो आप कंडेंस मिल्क, दही या बटर मिल्क यूज़ कर सकते हैं। बहुत सारे ऑप्शन हैं। अब अंडा मैंने डाल दिया है। अंडा को डालने के बाद मैं तब तक बीट करूँगी जब तक ये फ्लफ़ी और स्मूथ ना हो जाए। और इसका देखेंगे आप अमाउंट भी इंक्रीज़ हो जाता है। देखिए इसका जो अमाउंट देख रहे हैं ना, बिल्कुल इंक्रीज़ हो गया है। अब मैं इस स्टेज पे ड्राई इंग्रेडिएंट्स डाल दूँगी। तो अभी मैदा और चॉकलेट का जो मिक्सचर था वो मैं इसमें डाल दूँगी। एक बार में नहीं डालना है, इसको थोड़ा थोड़ा डालिए, आप दो बार में या तीन बार में डाल सकते हैं। और मैंने हाफ कप दूध लिया है, वो भी आप बैटर के अकॉर्डिंग डालिएगा। और साथ ही मैंने अवन को भी प्री हीट होने के लिए छोड़ दिया है 180 डिग्री पे। 10 मिनट से वो प्री हीट हो रहा है। अब मैं, अब ये हमारा बैटर रेडी है, बस इसमें हाफ़ टी स्पून मैं विनेगर डालूँगी और उसे भी अच्छे से कट एंड फोल्ड मेथड से मिक्स करके एक मैंने टिन लिया है, केक टिन, जिसको मैंने ग्रीस कर दिया है ऑयल से और उसमें मैंने पेचमेंट पेपर लगा दिया है नीचे। तो अब मैं इसे केक टिन में बैटर को डाल दूँगी। इसको थोड़ा हम टैप करेंगे ताकि वो इवनली टिन में अच्छे से स्प्रेड हो जाए। तो चलिए इसे मैं अवन में डाल देती हूँ। अवन हमारा प्री हीट हो चुका है। अब मैं इसे अवन में डाल के 180 डिग्री पे 25 मिनट्स के लिए सेट करूँगी। और हाँ, सेट करके भूल नहीं जाना है, हमें बीच बीच में चेक भी करना है। और अगर आपको लगता है कि ऊपर ज़्यादा टाइट हो गया और नीचे अगर हमारा नहीं पका है तो आप ऊपर का आ, हीट बंद करके नीचे सिर्फ ऑन रखिएगा और एक नाइफ़ के थ्रू चेक कर लीजिएगा। अगर वो क्लीन निकलता है इट मीन्स आपका ये केक बेक हो चुका है। देखिए मैंने डीमोल्ड किया है और ये कितना अच्छा स्मूथ हमारा चॉकलेट स्पंज रेडी है। इसको मैंने लेयर किया है, लेयर करके मैंने whipping क्रीम से इसे डेकोरेट किया है। इस डेकोरेशन पार्ट मैं नेक्स्ट वीडियो में शेयर करूंगी और तब तक आप अपने व्यू हमें कमेंट करके बताइए। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Bye, take care.